तो जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, मैं आपके साथ anjalipatel एक बार फिर Infinity Solution Adda में। तो फ्रेंड्स, आप लोग अच्छे से टाइपिंग सीख रहे होंगे, मुझे पता है, और बढ़िया तरीके से टाइपिंग सीखिए क्योंकि हमको प्रो टाइपर तो बनना ही है। साथ में हमको जो भी इंसान, जो भी लोग, जो भी स्टूडेंट्स यदि एग्ज़ाम के लिए सीख रहे हैं तो बिल्कुल उसको माइंड में रखें, क्योंकि इस एग्ज़ाम को क्रैक करना है। कोई भी परेशानी जाए तो आप चैनल पे कमेंट कर सकते हैं, पर्सनली आप टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। सारी चीज़ें अबाउट में चैनल के दी हुई हैं, पूरी लिंक्स आप बिल्कुल कमेंट करके पूछ सकते हैं। किसी को पर्सनली डेटा चाहिए, किसी को Typing Lessons चाहिए, किसी को कुछ सुझाव चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट करें, ठीक है फ्रेंड्स। और मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करें, वही आपकी फीस है, है ना, तो याद रखें। एंड चलो हम सीखते हैं अपना हिंदी का सातवां लेसन, जो कि है बहुत इम्पॉर्टेंट और आप लोगों को करनी है इसकी अच्छे से क्या प्रैक्टिस। तो चलिए फ्रेंड्स हम करते हैं। तो मैं आज आपको सातवां लेसन बताती हूँ। सातवां लेसन क्या है? कमक व कमलेश ने जलज से शिवजी की पूजा की, रतनी व सीता खूब नाची। ये देखिए, आपको ये दिख रहा होगा, देखिए सेवन नंबर का लेसन, ये देखिए, कमक व कमलेश ने जलज से शिवजी की पूजा की, रतनी व सीता खूब नाची। और एक जगह नार्थी है और इसमें एक जगह रतनी है और एक जगह रजनी है। इसमें देखिए लिखा नहीं है, परंतु मैं आपको बता देती हूँ कि एक जगह रजनी है और एक जगह रतनी है। जैसे यहाँ नार्थी और नाची है ना, वैसे ही। तो मैं इसको टाइप करती हूँ, फिर आपको सामने स्क्रीन में टाइप करके एक तो उसका पहला वो कर देती हूँ, ठीक है। आप देखिए, कमक व कमलेश ने जलज से शिवजी की पूजा की, रतनी व सीता खूब नार्थी। मैं आपको बताऊंगी कैसे टाइप करना है, ठीक है। आप बिल्कुल भी घबराएं नहीं, लेसन ऐसा देख के डरें नहीं, है ना, बिल्कुल ध्यान से देखें और सीखें, डरने वाले जैसा कोई चीज़ है नहीं असल में जी, ठीक है। एक में कॉमा है, एक में वो है, और एक में रजनी है, एक में रतनी है, एक में रजनी, एक में रतनी, ठीक है। देखिए आपको जो ये स्क्रीन पे दिख रहा है ये बिल्कुल सही है, ठीक है। तो नॉर्मली यदि आपने ऊपर के ये लेसन्स अच्छे से टाइप कर लिए, यहाँ से लेके छः नंबर तक के लेसन यदि आपने अच्छे से टाइप कर लिए हैं तो आपको बिल्कुल कहीं हाथ ब्रेक नहीं होगा और आप नॉर्मली टाइपिंग करेंगे, इसकी गारंटी मैं आपको देती हूँ। यदि आपने मन लगा के टाइपिंग किया है तो बिल्कुल आपको इस लेसन को करने में कोई परेशानी नहीं आएगी सिवाय नार्थी के, बाकी आप पूरा टाइप कर लेंगे। तो मैं एक बार आपको बता देती हूँ टाइपिंग का लेसन। तो देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताती हूँ, फिंगर पोजीशन बता देती हूँ, ठीक है। फिंगर पोजीशन आप देखिए और उसी से क्या करेंगे, आप टाइपिंग सीखेंगे। तो देखिए कमक आपको पता है, कमक मैं बताती हूँ। देखिए कमक कैसे, का आपको पता है डी में आता है, माँ आपको पता है ई में आता है और फिर डी, ठीक है। देखिए मैं इंग्लिश लिख देती हूँ अभी, ठीक है, एक मिनट, आपको स्क्रीन पे भी इंग्लिश मिल जाएगी, मैं आपको स्क्रीन पे भी बता दूंगी और अभी मैं आपको बताती हूँ, ठीक है, लेसन। तो देखिए कमक के लिए क्या करना है अपन को, डी ई डी, मतलब कि क म क, क्या क म क, डी ई डी, क म क वा। अब वा किससे आएगा आपको पता है, ओ से, ठीक है। ओ, ओ किससे जाती है, राइट हैंड की रिंग फिंगर, ओके। कमक के लिए लेफ्ट हैंड की मिडिल फिंगर ऊपर नीचे, ठीक है, मतलब कि बॉटम और टॉप। क म क, कैसे, क म क वा, ये देखिए वा, ठीक है, ओ वा। फिर अपने पोजीशन पे वापस आई। अब कमलेश, अब आपको पता होगा का आपका आता है डी से, माँ आपका आता है ई से, ला आता है किससे, वाई से। ला किससे आता है, राइट हैंड की फर्स्ट फिंगर से ला, वाई, ठीक है। और ए की मात्रा किससे आती है, अब इस लेसन में ए की मात्रा है, अभी तक आपको एक भी बार क्या नहीं मिली है, <coughs> ए की जो मात्रा है वो अभी तक आपको नहीं मिली है। तो अब मैं आपको ए की मात्रा बताती हूँ किससे। आपने जब स्टार्टिंग में टाइपिंग सीखी होगी तो आपने देखा होगा कि हमने ये दो फिंगर छोड़ के टाइपिंग की थी, किससे, D F G F D, यही की थी ना, क ही की, फिर यहाँ से चारों की थी, यहाँ से पूरी की थी, यहाँ से हमने ये दो फिंगर छोड़ी थी और यहाँ से टाइपिंग की थी, ठीक है। तो वो क्यों की थी वो मैं आज आपको बताती हूँ, क्योंकि आपकी लेफ्ट हैंड की जो मिनी फिंगर होती है इससे आती है आपका डॉट, जो अम की बिंदी बोलते हैं ना, जैसे अंजलि में आ के ऊपर अम की बिंदी लगती है, वो लेफ्ट आपके लेफ्ट हैंड की मिनी फिंगर से आती है, जो कि ए है। देखिए आई ऊपर, ये देखिए मैं आपको स्क्रीन पे दिखाती हूँ, देखिए ये देखिए आई ना ला के ऊपर ये, तो ये है। और नॉर्मली आपकी जो ए की मात्रा है वो आती है एस से। अब मैं आपको एक बार मात्रा भी लगा के दिखाती हूँ। देखिए ये एस में प्रेस करूंगी तो क्या आएगा, ए की मात्रा, ठीक है। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि एस प्रेस करने से क्या होता है, ए की मात्रा आती है। तो नॉर्मली इसका जो कमलेश का जो होगा वो ए की मात्रा किससे आएगी, आपकी एस से। लेफ्ट हैंड की रिंग फिंगर से आपका क्या आएगा, एस की बटन से जो होती है उससे आएगी आपकी ए की मात्रा। तो कमलेश कैसे करेंगे, डी ई वाई एस और शाह के लिए ये ये देखिए ये जो हमने डॉट छोड़ा है ना ये वाला शाह, आपने इसके पहले कश्मीर वाले लेसन पे शाह करे होंगे, ये इस बटन से शाह, ठीक है, और आ की मात्रा।
इसके अलावा अब मैं आपको बताती हूँ, कमलेश आप समझ गए होंगे ना, ने, ने के लिए क्या करना, तो फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, कमलेश ने, ने के लिए क्या करेंगे, यू और एक ही मात्रा एस, यू और एस, ठीक है, ने। फिर जा आपको पता है टी, ला आपको पता है वाई, एंड फिर से जा, ठीक है, मतलब कि टी। ओके, आपने इसके पहले के लेसन अच्छे से टाइप कर चुके हैं तो मेरे को पता है कि आपको बहुत अच्छे से बनेगा, सिर्फ एक ही मात्रा की जरूरत ही आपको पड़ेगी, ठीक है। फिर सा, से के लिए क्या करेंगे आप, एक मिनट मैं स्क्रीन में भी कर देती हूँ तो आपको दोनों चीजें दिखाई देंगी अच्छे से। देखिए अब कमक व कमलेश ने, अब क्या है से, से के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पता है सा किससे आता है, एल, और ए की मात्रा किससे आती है, एस, मतलब कि दोनों हैंड की रिंग फिंगर, ठीक है, दोनों हैंड की रिंग फिंगर, पहले राइट की फिर लेफ्ट की, ठीक है। से शिवजी, अब आ की बड़ी मात्रा, सॉरी छोटी मात्रा आपको पता है किससे आती है, एफ से, ठीक है। आपने कहीं की किया था ना तो आपको अच्छे से पता हो कि छोटी मात्रा किससे आती है, एफ से। एफ शाह आपको पता ही है, डॉट अपॉस्ट्रोफी वाला शाह, एंड उसको पूरा करने के लिए के व ओ ज टी, एंड आपकी बड़ी मात्रा किससे आती है, एच, शिवजी, ठीक है। की, की के लिए क्या करना है आपको, डी और एच, ठीक है, डी और एच प्रेस करना है, डी इस उंगली से डी एंड एच के इस उंगली से, ये फर्स्ट फिंगर से। क्या पूजा, पूजा के लिए आपको क्या करना है, आई, आई से क्या होगा आपका, पा आएगा, बड़ी मात्रा, बड़ी जो ऊ की मात्रा है इसके जस्ट पहले वाले लेसन में मैंने आपको बताया सिक्स नंबर के लेसन में किससे आएगा, डब्ल्यू, ठीक है, डब्ल्यू से बड़ी ऊ की मात्रा और क्यू से छोटे ऊ की मात्रा। फिर पूजा, उसके बाद एक की के लिए फिर आपको पता है डी और आपका डी और एच, ठीक है। अब रजनी और रतनी है तो ता, ता जा आपको पता है कि टी से आता है और ता आपको पता आर से आता है, तो उसमें कोई परेशानी ही नहीं होनी चाहिए आपको। रजनी, ठीक है, वा सीता, नॉर्मली आपको पता है किससे आता है, खूब। अब नार्थी का बताती हूँ मैं, ना तो आपको पता है था किससे आता है, था आता है शिफ्ट के साथ एफ से, आधा। था जो होता है आधा ही बनता है, भा जो होता है वो आधा ही बनता है, उसको पूरा करना पड़ता है के की मात्रा से, मतलब के बटन को प्रेस करेंगे तो आ की मात्रा आती है, ये आपको अच्छे से पता है। तो था किससे बनेगा आपका, शिफ्ट के साथ एफ, राइट हैंड की शिफ्ट एंड लेफ्ट हैंड की फर्स्ट फिंगर, ठीक है, था। फिर इसको पूरा करेंगे आप, फिर बड़ी की मात्रा लगाएंगे जो आती है एच से, एंड जो आपका रेफ है वो किससे आएगी, रेफ किससे आएगी, शिफ्ट के साथ जेड, शिफ्ट के साथ जेड, शिफ्ट के साथ जेड। एक बार और बताऊं मैं आपको नार्थी के लिए, एक बार और देखें आप ना, आपको पता है था के लिए शिफ्ट के साथ एफ, फिर इसको पूरा करना के, फिर बड़ी मात्रा एच, फिर शिफ्ट के साथ आपको क्या करना है, जेड प्रेस करना है, ठीक है। तो क्या हो गया, नार्थी। देखिए नॉइज पॉल्यूशन हो रही है क्योंकि गणेश जी के दिन है, तो प्लीज़ सॉरी, लेकिन थोड़ी ज़्यादा पीछे से बैकग्राउंड ज़्यादा म्यूज़िक आ रहा है, उसके लिए सॉरी, क्योंकि मैं मेरे को बनानी पड़ रही है, क्योंकि आप समझ रहे होंगे कि बच्चे मांग रहे हैं और नॉइज़ की वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, तो उसके लिए मैं बहुत क्षमा प्रार्थी हूँ आप लोगों से, ठीक है। अब मैं आपको ये ये वाला आपका लेसन हो गया। एंड आपको कमक व कमलेश ने जलज से शिवजी की पूजा की, रतनी ता आपको पता आर से है ना, व सीता खूब नाची। चा आपको पता है पी पा से आता है, ए, मतलब कि पी वाली बटन से आता है, मिनी फिंगर पी, ओके ची, ठीक है। शिफ्ट के साथ ए फुल स्टॉप, मतलब कि बंद, मतलब कि आपका ये वाला सिंबल के लिए। एंड जो लोग मंगल में कर रहे हैं वो शिफ्ट के साथ वन प्रेस करें, ठीक है। अब ये ये भी आपको कितना करना है, ये आपको ज़्यादा करना है, क्यों, टॉप रो और बॉटम रो, सॉरी आपकी टॉप रो और मिडिल रो की प्रैक्टिस है ये, ठीक है। तो आप लोग इसको बहुत अच्छे से करें और कोई भी समस्या जाए तो आप पूछ सकते हैं। मैंने ये मेरे को ये पता है कि यदि आपने पहले के लेसन बहुत अच्छे से किए हुए हैं तो इनमें आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं जाएगी, मुझे पता है, ठीक है। नार्थी मैंने आपको बता दिया शिफ्ट के साथ फा ए, मतलब कि अब मैं इसको एक काम करती हूँ, इंग्लिश में आपको लिख देती हूँ जिससे कोई समस्या ना जाए आपको टाइपिंग करने में। मैं दोनों लाइन की इंग्लिश लिख देती हूँ, यहाँ पे मैं फॉन्ट चेंज करती हूँ और कितनी तेज़ी से आएगा आप इसी में देख लीजिए, ठीक है। मैं दोनों लाइन की टाइपिंग कर देती हूँ इंग्लिश में, तो आपको नॉर्मली समझ में आ जाए। टाइपिंग आपको कितनी तेज करना है, मैं कम ही स्पीड से करूँगी जितने आपको टाइप हो, मतलब मैं आपको स्पीड बताना चाहती हूँ कि जितनी स्पीड पे आप टाइप करने लगो उसके बाद नेक्स्ट लेसन हम चेंज करेंगे, ठीक है। तो कैसे करेंगे, कमक व कमलेश ने जलस से शिवजी की पूजा की, रजनी व सीता खूब नार्थी, ठीक है। जो कैपिटल है वो शिफ्ट के साथ यूज हुआ है, जो स्मॉल है बिना शिफ्ट के साथ यूज हुआ है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। कमक व कमलेश ने जलज से शिवजी की पूजा की, रतनी व सीता खूब नाची, शिफ्ट है, ठीक है। ये आपका नॉर्मली है, तो ये बात आप बहुत अच्छे से ध्यान रखें। ये आपकी इंग्लिश है, इंग्लिश आप अच्छे से देख लें। ये मैं चाहती हूँ कि आप लोगों को कोई परेशानी बिल्कुल भी ना जाए टाइपिंग में, और किसी भी प्रकार की कोई समस्या जा रही है तो आप बिल्कुल ही मुझसे बोल सकते हैं, ठीक है।
ये ये इंग्लिश है, आप इसको स्क्रीनशॉट ले लो मेरे हिसाब से तो, जिसमें आपको कोई परेशानी जाए, एपोस्ट्रोफी वगैरह आपको सब अच्छे से दिख ही रही होगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब आप समझ ही गए होंगे कि क्या है इस और कैसे आपको मैं लेसन की टाइपिंग करनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट लेसन पे, और आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, अच्छे से सीखिए। ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम जाए बिल्कुल कोई आ, आप बिल्कुल कमेंट्स कर सकते हैं, चैनल के अबाउट में जाके टेलीग्राम पे बोल सकते हैं, पूछ सकते हैं, लेसन ले सकते हैं। सिर्फ आपको क्या करना है, like subscribe and share. Okay, तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।